जर्सी रखें या एच एफ? बहुत सारे फार्मर्स जब मुझसे इंटरेक्ट करते हैं, मैं फील्ड में जाता हूं तो लोग पूछते हैं सर जर्सी या एच एफ, या बहुत सारी प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करता हूं। तो मैं सोचता हूं कि यार और जो नस्ल है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली जो ब्रीड है अगर आपने सही सिलेक्ट कर ली, ब्रीड अगर सही है तो आपके फार्म पे आने वाली प्रॉब्लम्स भी कम होती चली जाएंगी। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं यही डिस्कस करने वाला हूं कि जर्सी या एच एफ, बहुत सारे फार्मर्स के क्वेश्चन होते हैं, तो आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों मैंने देखा है कि जब जर्सी पहले इंडिया में आई उस टाइम पे बहुत सारे लोगों ने इसको अडॉप्ट किया, बहुत सारे लोगों ने अपनाया, लेकिन जब एच एफ थोड़ी पॉपुलर हुई, उसका मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा है, तो लोगों ने एकदम से एच एफ पे स्विच कर गए और एच एफ बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई। अभी मैं देख रहा हूँ कि एच एफ को लोग रख रहे हैं और बहुत ज़्यादा उस पर ध्यान भी दे रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे दूध का उत्पादन बढ़ता गया एच एफ का, इंडिया में लोगों को समझ में आया कि इसके साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी जुड़ी हुई हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम उसके साथ इनफर्टिलिटी की है, बांझपन की है, दूसरी है उसमें लैमनेस या लंगड़ेपन की है, तीसरी जो प्रॉब्लम है मैस्टाइटिस के केसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। उसके कारण लोगों को रियलाइज़ हुआ कि दूध तो ज़्यादा है लेकिन कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स भी बहुत ज़्यादा हैं। तो फार्मर्स कई सारे फार्म उसके कारण थोड़े से हताश भी हुए और कई सारे फार्म उसको मैनेज भी नहीं कर पाए। तो अब मैं देख रहा हूँ कि लोग थोड़ा सा देख रहे हैं कि हम किस टाइप से हमारा फार्म भी कमर्शियल भी बना रहे, दूध का उत्पादन भी मिलता रहे और प्रॉब्लम्स थोड़ी सी कम हो जाएं। तो दोस्तों मैं आज वही चीज़ डिस्कस करने वाला हूँ कि जर्सी जो है, जर्सी गाय की कुछ विशेषताएं ऐसी हैं जो आपके लिए आपका जो ये जो प्रॉब्लम है उसमें काफ़ी हद तक मदद कर सकती है। तो जर्सी की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि जर्सी की रोग प्रतिरोधक क्षमता, मतलब जो डिसीज़ रेजिस्टेंस पावर होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, मतलब बीमार कम पड़ती है, अपने यहाँ आराम से वो अडाप्ट हो जाती है, मतलब अनुकूलन उसकी पावर जो है वो बहुत अच्छी है, आराम से वो आपके फार्म पे अडॉप्ट हो जाती है। तो अब कुछ विशेषताएं ऐसी हैं जिनको आप जानकर हैरान हो जाएंगे। सबसे बड़ी बात है उसकी फर्टिलिटी पावर, वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल होती है, तो उसका जो इंटरकाविंग पीरियड होता है, दो ब्यात का अंतर, वो भी कम होता है, क्योंकि वो वो, वो एनिस्ट्रस की प्रॉब्लम उसमें कम होती है, साथ में कंसीव जल्दी कर जाती है और इंटरकाविंग पीरियड कम हो जाता है। उसके कारण उसको बोलते हैं ग्रेटर फर्टाइल एनिमल बोलते हैं उसको लोग। कई लोग जो जानते हैं कि एच एफ में जो प्रॉब्लम है बांझपन की, वो आपको यहाँ पर कम देखने को मिलती है। दूसरी जो बात है वो है हाई फीड इफ़िशियंसी, मतलब कम फीड खाकर ज़्यादा दूध का उत्पादन। ये ब्रीड आप देखते होंगे इसका वज़न कम होता है, साइज़ में छोटी होती है, लेकिन ये दूध का उत्पादन इसका एच एफ से तो कम होता है लेकिन उतना भी कम नहीं होता। ये कम फीड खाकर उस फीड को अच्छे से कन्वर्ट कर पाती है आ, मिल्क में। तो एक तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि फीड इफ़िशियंसी इसकी बहुत अच्छी होती है। दूसरा, इसका जो मिल्क है वो भी बहुत अच्छा होता है, उसमें फोर परसेंट से लेकर साढ़े पाँच परसेंट तक फैट होता है। जबकि एच एफ में आप देखते होंगे जैसे जैसे दूध का प्रोडक्शन बढ़ता है इसका फैट कम होता चला जाता है। कई बार वो तीन प्रति तीन प्रतिशत और ढाई प्रतिशत तक, टू पॉइंट फाइव परसेंट तक मैंने देखा है। लोग बहुत परेशान होते हैं कि सर सब कुछ हमने कर लिया लेकिन फैट परसेंट नहीं बढ़ रहा, क्योंकि वो उसकी एक कैरेक्टरिस्टिक है, दूध ज़्यादा और फैट कम। इसमें लेकिन क्या होता है कि दूध तो ठीक इसको आपको मिलता ही है, साथ में एक फैट प्रतिशत का बहुत बड़ा जो एडवांटेज है वो आपको मिल जाता है जर्सी गाय में। और उसी के कारण जो रेट का जो डिफरेंस होता है, वहाँ पे जो मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा है वो फैट अधिक होने के कारण जर्सी में वो जो प्राइस का जो गैप है, जो मिल्क का जो रेट है जो आपको मिलता है वो कवर हो जाता है। उसके बाद एक सबसे बड़ी जो बात थी जो मैं अक्सर देखता हूँ और करता हूँ, आपको बोलता भी हूँ कि जो लैमनेस की प्रॉब्लम है, लंगड़ेपन की जो प्रॉब्लम है, क्योंकि एच एफ का जो दूध का उत्पादन है, मतलब मिल्क का प्रोडक्शन ज़्यादा है, तो ज़्यादा feeding कराते हैं आप बहुत ज़्यादा, तो वहाँ एसिडोसिस की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आती है। एसिडोसिस के कारण लैमनेस बहुत जल्दी डेवलप होती है, मतलब लंगड़ापन एच एफ में बहुत जल्दी डेवलप होता है। जबकि जो जर्सी है उसमें लैमनेस बहुत कम देखने को मिलती है। उसके दो कारण हैं, एक तो फीड इफिशियंसी अच्छी है, साइज़ छोटा है, फीड कम लगता है पर लीटर ऑफ मिल्क, और साथ साथ में उसके जो हूफ्स हैं, जो खुर हैं, वो बहुत हार्ड होते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं और बहुत हार्ड होते हैं। हार्ड होने के कारण उनमें लैमनेस की प्रॉब्लम बहुत कम देखने को मिलती है। उसके बाद जो एक पॉइंट और मैं आप लोगों से बहुत ही इम्पोर्टेंट डिस्कस करने वाला हूँ वो ये है कि एक रिसर्च हुई, एक जब फील्ड में जब एक रिसर्च की गई कि समान इन्वायरमेंट में, मतलब एक जैसे मौसम में जर्सी और एच एफ पे ये प्रैक्टिकल किया गया कि देखते हैं कि कितने परसेंट चांसेस होते हैं इनमें मैस्टाइटिस के, थनैला रोग के। तो ये देखने में आया कि जब दोनों को समान जलवायु में रखा गया तो वहाँ पर जो एच एफ है, जो होल्स्टन फ्रीजियन जिसको हम बोलते हैं, उसमें जो थनैला रोग के चांसेस थे वो 51 प्रतिशत थे, 51 मतलब इक्यावन प्रतिशत तक उन एनिमल्स में थनैला रोग के चांसेस वहाँ थे। और जबकि जो जर्सी है उसमें मात्र 22 प्रतिशत चांसेस ऐसे बने जहाँ वो मैस्टाइटिस देखने को मिली। अब इसमें आप क्लियर कट आप देख सकते हैं कि मिल्क प्रोडक्शन हो सकता है एच एफ से जर्सी में कम मिले, लेकिन जो बाकी के जो बेनिफिट हैं, बाकी के जो एडवांटेज हैं, वो डेफिनेटली आपको आपको सोचने पे मजबूर करते हैं कि एच एफ जो आप एनिमल को जो पसंद करते हैं जो लोग, उनके लिए मैं स्पेशली बोल रहा हूँ, एच एफ आपको मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा देता है, लेकिन ओवरऑल अगर प्रॉफिट देखेंगे तो वो जर्सी में ज़्यादा देखने को मिलेगा। इसीलिए जो एच एफ के फार्मर हैं, आप देखते होंगे कि अब वो थोड़े से वहाँ से सोच में पड़ गए हैं कि हम एक्चुअली क्या करें। तो कई जगह मैं देख रहा हूँ अब अच्छी अच्छी जर्सी गाय देखने को मिलने लगी हैं दोबारा। और मुझे ऐसा लगता है कि जो आप अगर आप नया फार्म स्टार्ट कर रहे हैं, dairy farm स्टार्ट कर रहे हैं, तो वहाँ आप हमेशा एक ब्रीड को कंसीडर कर सकते हैं, जर्सी को कंसीडर कर सकते हैं। जर्सी में कम प्रॉब्लम होंगी तो आप इनिशियली जब इस्टेब्लिश हो जाएं उसके बाद आप एच एफ को भी अपने फार्म पे रख सकते हैं। तो ये कुछ बातें थी दोस्तों जो जर्सी गाय को यूनिक बनाती हैं और कुछ उसके अंदर जो एडवांटेज हैं वो मैंने आपसे डिस्कस किए। तो मुझे उम्मीद है आपके अंदर जो भी कन्फ्यूज़न होंगे वो दूर हुए होंगे। जर्सी को आप अच्छे से अपना सकते हैं। आ, मैं कमर्शियल dairy farmers की बात कर रहा हूँ। लोग कहेंगे सर देसी गाय भी अच्छी है, ये भी सब अच्छी हैं भैया, लेकिन मैं कमर्शियल dairy farm जिनको दूध का उत्पादन भी चाहिए, जिनको मुनाफा भी कमाना है, और जो लोग एच एफ और जर्सी में कंफ्यूज हैं, सारी गाय अच्छी हैं, हमारी साहिवाल भी अच्छी है, गिर भी अच्छी है, सारी अच्छी हैं, लेकिन जो कंफ्यूज हैं मैं उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया था और मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जय हिंद।